हेलो दोस्तों, monututorialsacademy में आपका स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ von willebrand disease. So basically हम इसके अंदर क्या पढ़ेंगे फ्रेंड्स, जो भी हमारा ब्लड फ्लो है इसके अंदर क्या होता है, ये एक हेरिडिटरी डिसऑर्डर है जिसमें जिसे हम ब्लीडिंग डिसऑर्डर भी कहते हैं। हेरिडिटरी यानी हमारे कभी पूर्वजों से या फिर हमारे माता पिता से हमें मिली है, ये डिजीज़ हुई है, ठीक है। सो बेसिकली क्या है फ्रेंड्स, इसके अंदर von willebrand disease काफ़ी कॉमन डिजीज़ है। ये बेसिकली हंड्रेड पीपल में से किसी एक पीपल को होता है, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, जो प्लेटलेट्स होती हैं वो प्लग फॉर्मेशन नहीं कर पाती हैं। आपको पता है कि पहले प्लग फॉर्मेशन होती है फिर क्लॉट फॉर्मेशन होती है, ठीक है। सो von willebrand disease पहले मैंने एक डायग्राम बना के थ्रू समझा रखा है, आप देख सकते हो। ये वेन है, सपोज करो ये वेन है, ये यहाँ से कहीं कट लगा है जिससे क्या होता है, ब्लड फ्लो हो रहा है, ब्लीडिंग स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। जो वेसल्स है वो कॉन्ट्रैक्शन में हो रहे हैं, सिकुड़ रहे हैं, ठीक है। एंड then क्या होता है, प्लेटलेट्स आती हैं एंड प्लग फॉर्मेशन करती हैं, देन फिब्रिन क्या करते हैं, क्लॉट बना देते हैं, ठीक है। उसके बाद in second case, second case हमारा क्या है, ये तो नॉर्मल है हमारा, जो नॉर्मल वेन में फंक्शन हो रहा है। एंड देन ये हमारा है von willebrand disease. सो इसमें क्या होगा, ब्लीडिंग स्टार्ट होगी, वेसल कॉन्ट्रैक्शन होगा, सेम प्रोसेस है, बट जो प्लेटलेट है उसका जो प्लग फॉर्मेशन है वो इनकम्प्लीट होगा, ठीक है, और इसका incomplete formation of fibrin clot, ठीक है। ये इस ये जो केस है हमारा, इसमें ब्लीडिंग नहीं रुक रही है, इट मीन्स ये जो डिजीज़ है वो von willebrand disease है, ठीक है। अब है introduction, introduction of von Willebrand disease. Von Willebrand disease is the most common hereditary bleeding disorder. Roughly in every hundred people suffer from the disease. People who suffer von Willebrand disease have blood that does not clot properly. इसमें क्या होता है, इस डिजीज़ के अंदर जो ये एक हेरिडिटरी ब्लीडिंग डिसऑर्डर है जिसके अंदर क्या होता है, हंड्रेड पीपल में से किसी एक पीपल को पीपल ही इस डिजीज़ से सफ़र करता है। और जो ये डिजीज़ है बेसिकली इसके अंदर क्या होता है, plug formation, clot formation properly नहीं बन पाता है, जिसकी वजह से ब्लीडिंग कंटिन्यू होती रहती है। Normally when a person is injured and start to bleed, the von Willebrand disease factor in the blood attaches to small blood cells called platelets. इस डिजीज़ के केस में क्या होता है, बेसिकली अगर आप नॉर्मल देखेंगे तो बहुत सारे जहाँ पे कट लगता है वहाँ पर प्लेटलेट्स काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में आ जाते हैं और जल्दी से ही प्लग फॉर्मेशन होती है, जल्दी से ही क्लॉटिंग हो जाती है। लेकिन von willebrand disease के केस में प्लग फॉर्मेशन तो होती है, प्लेटलेट भी होते हैं, लेकिन प्लग फॉर्मेशन नहीं बन पाती है। This helps the platelet stick together to form a clot at the site of the injury and stop bleeding.
और प्लेटलेट्स क्या करते हैं, जो जहाँ पर इंजरी हुई है वहाँ पर प्लग फॉर्मेशन करते हैं एंड देन फिब्रिन क्या करता है, फिब्रिन वहाँ पर क्लॉट फॉर्मेशन कर देता है, जिसकी वजह से ब्लड नहीं रुक जाता है। When a person had V W D von Willebrand disease, the clot might take longer to form और not form the way it should and bleeding might take longer to stop. Okay friends, जिस भी पर्सन को von willebrands disease हुआ है वो क्या करता है, उसमें अगर कहीं से भी गलती से कट लग जाता है, बाय चांस वो कहीं सैंपल देने जा रहा है, अपने टेस्ट करवाने जा रहा है, तो जो उसका जो वहाँ पे प्रिक होगा वहाँ से उसका ब्लड फ्लो जल्दी बंद नहीं होगा, उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। This can lead to heavy hard to stop bleeding. ये क्या करता है, ये हैवी ब्लीडिंग भी हो सकती है उसको और रुकने में दिक्कत भी आ सकती है। The bleeding can severe enough to damage joint and internal organs. Okay, severe bleeding, अगर कोई जॉइंट डैमेज हुआ है, इंटरनल ऑर्गन कहीं से डैमेज हुआ है, तो ये सीवियर ब्लीडिंग भी हो सकती है उस पेशेंट को, ठीक है फ्रेंड्स। अब हम पढ़ेंगे सिम्टम्स। von willebrands disease के सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं। Primary symptoms of von Willebrand disease include abnormal और हैवी मेंस्ट्रुएशन ब्लीडिंग। ओके, जो मेंस्ट्रुएशन ब्लीडिंग है वो काफ़ी एबनॉर्मल तरीके से हो रही है, यानी इरेगुलर तरीके से हो रही है। जो डेट वाइज होती है वो ना होके इरेगुलर डेट वाइज हो रही है और काफ़ी हैवी हो रही है in the case of von Willebrand disease. Okay, easy brushing, जब हम ब्रश करते हैं तो अगर दांतों के ऊपर मसूड़ों में काफ़ी ज़्यादा ब्लड आने लगी तो ये भी von willebrands disease के केस हो सकते हैं। फ्रीक्वेंट और hard to stop nose bleedings, nose bleeding जो है वो बहुत फ्रीक्वेंटली फ्लो हो रहा है, बहुत जल्दी जल्दी बह रहा है और इसको रोकना बहुत मुश्किल हो रहा है। ये किस केस में हो सकता है? von willebrands disease के केस में हो सकता है। स्किन रैशेस भी हो सकते हैं, जैसे पैचेस रेड रेड स्किन पे रैशेस भी हो सकते हैं। ओके, एक इंपॉर्टेंट नोट है हमारा, most women with heavy और prolonged menstrual bleeding to the not have von Willebrand disease. Friends, कभी कभी क्या होता है, मेंस्ट्रुएशन जो ब्लीडिंग होती है काफ़ी हैवी होने की वजह से भी हम ये नहीं कह सकते कि उसे von willebrands disease ही है, ठीक है। ये दूसरा केस भी हो सकता है, या फिर ऐसा हो सकता है कि वो लेडी काफ़ी वीक हो या फिर उसके अंदर ही कुछ प्रॉब्लम हो, ठीक है फ्रेंड्स। अब है डायग्नोसिस। हम von willebrands disease को किस किस तरह से डायग्नोज कर सकते हैं मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। Von Willebrand disease may be hard to diagnose because low Because low von Willebrand factors and bleeding do not always mean you have von Willebrand disease. Okay, von Willebrand disease को डायग्नोज करना बहुत ही हार्ड है, क्योंकि हम ये नहीं कह सकते कि जिसको ब्लीडिंग हो रही है उसका von willebrand disease है। उसको ज़रूरी नहीं है, नॉर्मली भी ब्लीडिंग हो सकती है और एबनॉर्मल भी ब्लीडिंग हो सकती है। तो फ्रेंड्स क्या है इसके अंदर, इसको डायग्नोज करना थोड़ा सा हार्ड है, लेकिन हम इसे डायग्नोज करते हैं। Test may be done to diagnose this disease include. अब इस डिजीज़ को डायग्नोज करने के लिए हम बेसिकली टेस्ट करते हैं। कौन कौन से टेस्ट इंक्लूड है? ब्लीडिंग टाइम यानी बीटी। ब्लीडिंग टाइम हम ब्लीडिंग टाइम ब्लीडिंग टाइम में हम क्या देखते हैं फ्रेंड्स, जब हम हमने हम छोटा सा प्रिक करते हैं, फर्स्ट ड्रॉप वाइप कर देते हैं, सेकंड ड्रॉप हमारे पास होता है वॉटमैन फिल्टर पेपर जो सर्कल में होता है, ये होता है हमारा वॉटमैन फिल्टर पेपर। मान सपोज कीजिए कि ये हमारा वॉटमैन फिल्टर पेपर है वाइट कलर का। ये क्या करेगा, जब ब्लीडिंग टाइम में क्या करेंगे हम अपना फ़ोन फ़ोन का हमेशा टाइम ऑन टाइमर ऑन करेंगे और जब प्रिक करेंगे तो फर्स्ट ड्रॉप वाइप करके सेकंड ड्रॉप रखेंगे, सेकंड ड्रॉप का फिंगर यहाँ रखेंगे एंड then after thirty second बाद यहाँ रखेंगे एंड देन ऐसे करते करते हम सिक्स स्टेप करते हैं। सिक्स स्टेप करने के बाद थर्टी थर्टी सेकेंड पे गैप देते हैं और देखते हैं कि ये डिसअपियर हुआ नहीं, नहीं हुआ। क्या होता है, कब ये ड्रॉप बड़ी होती है, फिर छोटी होती है, फिर छोटी होती है, फिर छोटी होती है, फिर ब्लीडिंग रुक जाती है। जहाँ पर ब्लीडिंग रुकी वो हमारा बीटी टाइम होता है, यानी ब्लीडिंग टाइम होता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये टेस्ट है। फैक्टर सेवन लेवल, हम इसके अंदर फैक्टर सेवन लेवल भी चेक करते हैं, कहीं फैक्टर सेवन लेवल वॉक तो नहीं कर रहा है, मतलब इस इसने फैक्टर सेवन ने अगर कोई वॉक नहीं किया है तो इसका मतलब von willebrand disease है। Platelet aggregation test, platelet aggregation test भी करते हैं, उसमें प्लेटलेट काउंट भी करते हैं, कहीं उसका प्लेटलेट काउंट कम तो नहीं है जिसकी वजह से ब्लीडिंग हो रही है। तो इसलिए फ्रेंड्स von willebrand disease को इसलिए डायग्नोज करना मुश्किल है क्योंकि ये काफ़ी केसेस में भी ब्लीडिंग हो सकती है, ज़रूरी नहीं कि von willebrand disease ही हो उस पेशेंट को। इसके कॉजेज़ क्या क्या हो सकते हैं? Most people who have von Willebrand disease are born with it. The disease is almost always inherited from a parent to a child. Basically क्या होता है फ्रेंड्स, जो हमारा von willebrand disease है ये इनहेरिटेड है और जो हमें पेरेंट्स से मिला है। ठीक है, ये बेसिकली ज़्यादातर, ज़्यादातर ये देखा जाता है कि ये इनहेरिटेड ही होता है। ठीक है, ये हेरिडिटरी डिसऑर्डर है जो क्या करता है पेरेंट्स से चाइल्ड को मिला है। ठीक है, ये डिजीज़। ट्रीटमेंट, अब हम von willebrand disease का ट्रीटमेंट किस तरह से कर सकते हैं। सो, इसके ट्रीटमेंट है, ट्रीटमेंट में include D D A V P, D D A V P क्या है, डिसमाइनो एट एगनाइनिन वैसोपैसिन पैरासिन। ओके, ये which is use to raise von Willebrand factor and reduce the chances of bleeding. ये क्या करता है, जो von willebrand disease के फैक्टर हैं इसको रेज कर देता है और इसके ब्लीडिंग के चांसेस को कम कर देता है, ठीक है। DDAVP is injected into a vein and works to force the body to release moves von Willebrand factors into the blood. DDAVP को जो हमारा ट्रीटमेंट के लिए जो हमारे पास सॉल्यूशन है उसको इंजेक्ट किया जाता है पेशेंट के वेन के अंदर, नसों के अंदर, ठीक है। और ये बहुत वर्क करता है, बहुत फोर्स से वर्क पर वर्क करता है, बहुत बल के साथ काम करता है ये। और बॉडी के जो वेन है, बॉडी के अंदर जो वेन है उसमें से von willebrand factors को रिमूव कर देता है, ठीक है। जिससे क्या होता है, ब्लीडिंग के लिए जो ब्लीडिंग हो रही है वो तुरंत रुक जाती है। सिर्फ यही एक ट्रीटमेंट है जिससे, जिससे क्या होता है, हम von willebrand disease से बच सकते हैं। नहीं तो फ्रेंड्स अगर कंटिन्यूअसली ब्लड फ्लो हो रहा है तो इससे क्या होगा, वो जो इंसान है वो काफ़ी वीक हो जाएगा, उसको काफ़ी डिजीजेस भी हो सकती हैं, एनीमिया हो सकता है, खून की कमी हो सकती है, काफ़ी ज़्यादा उसको और भी डिजीजेस हो सकती हैं ब्लड की कमी से, ठीक है। सो बेसिकली क्या है, ये हमारा हेरिडिटरी डिसऑर्डर है। ज़्यादातर देखा जाता है किसी हंड्रेड इंसान, हंड्रेड पीपल्स में से किसी एक पीपल को ये डिजीज़ होती है, ठीक है। सो फ्रेंड्स आज का हमारा von willebrand disease यहीं फिनिश होता है। सो, अगर आपको von willebrand disease में कुछ भी समझ में ना आया हो, मतलब कोई भी डाउट हो, तो आप मुझे comment box में लिखकर बता दीजिएगा, उसका आंसर आपको मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स आज का हमारा टॉपिक यहीं फिनिश होता है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको von willebrand disease के नोट्स चाहिए तो आप हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आपको नोट्स मिल जाएंगे। प्रीवियस जितने भी वीडियोस हैं उसके नोट्स टेलीग्राम पर अवेलेबल हैं, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।